विराट कोहली ने अपने दो सौवे वंडे मैच में शांदार शतक तो लगाया लेकिन उनकी टीम मैच हार गई विराट की कप्तानी पारी टीम इंडिया के काम नहीं आई और भारतिय सरजमी पर पहली बढ़ रटीम इंडिया विराट कोहली के शतक लगाने के बावजूध हारी विराट कोहली की बेकार गई पारी पर पूल कप्तान सौरव गांगुली का मानना है कि विराट कोहली कोई सुपरमैन नहीं है जो वो कभी मैच हारेंगे ही नहीं सौरव, कांगुली ने इंडिया टुडे को बयान दिया, विराट को हिली अच्छे होते जाएंगे लेकिन वो मैच भी हारेंगे चाहे वो भारत में ही क्यूं ना हो विराट कोई सुपरमैन नहीं है, कोई कप्तान ऐसा नहीं है जो भारत में मैच या सीरीज नहीं हारा हो MS धुनी की कप्तानी के आखिरी साल में वो बांगलादेश में सीरीज हारे अफ्रीका ने हमें यहां आकर वंडे सीरीज में माती, वेस्ट इंडीज ने हमें वर्ग टीबीज 2016 में सैमी फाइनल में हराया सौरवगा, पुली ने आगे कहा विराट रुगली आगे भी मैच हारेंगे वो एक इंसान है विरोधी टीमें भी अच्छी है, न्यूजिलेंड का मिडल ओर्डर ऑस्ट्रेलिया की तरह नहीं है कीवी बल्लेबाज भारती अगेन बाजों का टेस्ट लेंगे ये सीर, जो टीम इंडिया के लिए कड़ी मशक्कत वाली रहेगी जो भविश्य के लिहाज से उसके लिए अच्छा भी है आपको बता दे तीम बंडे मैचों के पहले मुकाबले में कीवी तीम ने मुंबई में बड़ी आसानी से टीम इंडिया को 6 विकेट से हरा दिया था अब Team India को अगला मुकाबला 25 अक्टूबर को पुने में खेलना है जहां Team India को हर हाल में मैच जीतना ही होगा